हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे साइंस क्वेश्चंस का सेट नंबर 21। I hope कि फ्रेंड्स इससे पहले कि आपने बाकी के सेट्स को ज़रूर देखा होगा, नहीं देखा तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि जाकर के आप सारे वीडियो को ज़रूर देखिए। तो इस वीडियो में अच्छे अच्छे क्वेश्चंस जो कि 25 MCQ में आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ, जो कि सभी सब्जेक्ट से होगा, यानी कि साइंस के तीनों सब्जेक्ट से होगा, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी से। तो इस वीडियो को एंड तक देखिए और बताइए कि 25 में से आप कितना स्कोर कर पाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन बनता है कि गाजर है एक, गाजर जो आता है किसके अंतर्गत आता है? तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, जड़ होता है। ठीक है, जड़ होता है। और जड़ से संबंधित और भी होते हैं, जैसे कि मूली कह सकते हैं, चुकंदर कह सकते हैं, सलजम, ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है फ्रेंड्स, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि बरगद के पेड़ के तने से लटकने वाली मोटी जड़ें क्या कहलाती हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा स्तंभ मूल, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे आपको बताए जाएंगे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो हो सके तो आप इन सभी को अच्छे से याद रखिए, नोट डाउन भी जरूर कर लीजिएगा। आलू भूमिगत रूपांतरित तना होता है जिसे कहा जाता है। तो सबसे पहला पॉइंट ये ध्यान रखना है कि आलू एक प्रकार का कह सकते हैं रूपांतरित तना है। ठीक है, तना के अंतर्गत और भी चीज़ें आती है जैसे केसर, प्याज, अदरक, ये सभी इंपॉर्टेंट है। तो जिसे हम लोग आलू को यहाँ पे क्या कहते हैं फ्रेंड्स कि कंद के रूप में जाना जाता है। ठीक है, एक क्वेश्चन मैं आपको और बता दूं, जैसे आलू जो होता है वो किस कुल के अंतर्गत आता है, तो ये ध्यान रहेगा सोलेनेसी कुल के अंतर्गत आता है। ठीक है, सोलेनेसी कुल के अंतर्गत आता है। सोलेनेसी कुल में बैंगन भी आता है, टमाटर भी आता है, इसको याद रखेंगे। मूंगफली का वनस्पतिक नाम क्या है? मूंगफली का वनस्पतिक नाम क्या है? तो इसका राइट आंसर होगा option C, Arachis hypogaea. C will be correct answer. Question number 5 देखिए, खासरा के उपचार के लिए इस्तेमाल किया जाने वाले टीके का नाम क्या है? इस टीके का नाम क्या होता है? MMR, ठीक है, MMR। तो इसका MMR का मतलब हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स कि मीजल्स, मम्स और रुबेला। ठीक है, खासरा, मम्स और रुबेला होता है, जिसको हम लोग MMR टीका के नाम से जानते हैं। इन तीनों के लिए ये यूजफुल होता है, तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है MMR। Next question है कि निम्नलिखित जंतुओं में से किसमें तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय होता है? तीन प्रकोष्ठ वाला हृदय किसमें होता है? मेंढक में। ऑप्शन डी को टिक करेंगे, मेंढक। अगला पॉइंट्स, हेलोफाइट्स अच्छी वृद्धि करते हैं, बताइए। हेलोफाइट्स को हिंदी में हम लोग क्या कहते हैं? लवण मृदुविद। ठीक है, यानी कि उच्च लवणता युक्त जलों में पैदा होने वाले जो पौधे होते हैं उन्हीं को हेलोफाइट्स कहा जाता है। तो यहाँ पे राइट आंसर होगा क्षारीय मृदा में। ठीक है, ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे, क्षारीय मृदा में। अगला क्वेश्चन है कि शरीर रचना के किस वर्गीकरण में लॉबस्टर, ठीक है, लॉबस्टर जो है संबंध होता है। लॉबस्टर का संबंध हम कह सकते हैं क्रास्टेसियस। ठीक है, क्रास्टेसियस, यहाँ पे ऑप्शन बी को टिक करेंगे। पंजों वाली झींगा मछली बड़े समुद्री क्रास्टेसियस परिवार से आती है और झींगा मछलियाँ जो होती है समुद्री भोजन के रूप में आर्थिक दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण मानी जाती हैं, तो ये ध्यान रखना है। नेक्स्ट वन है कि टीक और माइट वास्तव में होते हैं। टीक और माइट जो होते हैं वास्तव में होते हैं।
तो मकड़ी वंशी होते हैं, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा, मकड़ी वंशी। चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है? चाय के पौधे का वनस्पतिक नाम क्या है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ध्यान रखेंगे, थिया साइनेसिस, ठीक है, Thea sinensis, option C will be correct answer. Friends अगर आपको क्वेश्चन अच्छे लगे, वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और साथ ही साथ online study zone चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए ताकि इसी तरह की रेगुलर अपडेट्स आपको मिलती रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि तेल बीज वाली फसल किससे संबंधित होती है? तेल बीज वाली फसल किससे संबंधित होती है? तो यहाँ पे कह सकते हैं कुसीफेरा, ठीक है, कुसीफेरी कह सकते हैं, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। कुसीफेरी के अंतर्गत हम कह सकते हैं जैसे तेल बीज वाले तो सरसों इसी के अंतर्गत आता है, ठीक है, सरसों इसी के अंतर्गत आता है। मालवेसी में क्या क्या आता है? तो मालवेसी में आपको बता चुका हूँ कि कपास, भिंडी, गुड़हल जैसे कह सकते हैं, गुड़हल, गुड़हल का फूल आपने पता होगा। सोलेनेसी के अंतर्गत ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके थे, जैसे आलू, बैंगन, टमाटर इसके अंतर्गत आता है। और कंपोजिटी के अंतर्गत बात करें तो कंपोजिटी में सूरजमुखी हो गया, गुलदाउदी हो गया, गेंदा हो गया, ये सभी चीज़ें आती हैं। तो यहाँ पे फिलहाल हमारा करेक्ट आंसर होगा कुसीफेरी, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। और हमारे पेड कोर्सेज में तो इसके बारे में अच्छे तरीके से नोट्स भी दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कपास के रेशे होते हैं, कपास के रेशे होते हैं, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, यानी कि बीजों के अधिचर्मी रोम। ध्यान रखेंगे जो कपास होता है वो बीज से निकाला जाता है, यानी कि ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है, निम्न तापी इंजनों का अनुप्रयोग होता है रॉकेट प्रौद्योगिकी में, सी बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है, रॉकेट प्रौद्योगिकी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दूरदर्शन प्रसारण में श्रव्य संकेतों का प्रेषण करने के लिए प्रयुक्त तकनीक है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन, ठीक है, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, जिसको हम लोग FM कहते हैं, फ्रीक्वेंसी मॉड्यूलेशन। नेक्स्ट है कि पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसा करता है। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम VVI प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। पानी में हवा का बुलबुला वैसे ही काम करेगा जैसे अवतल लेंस करता है, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट है। अगला प्रश्न है कि बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण क्या होता है? बादलों के वायुमंडल में तैरने का कारण होता है उनका निम्न घनत्व, यानी कि उनके कम घनत्व के कारण वो तैरते हैं। घरेलू विद्युत तार स्थापन मूलतः है। घरों में जो विद्युत तार लगाए जाते हैं वो किस क्रम में लगाया जाता है? समानांतर क्रम में, यानी कि ऑप्शन बी को टिक करेंगे, समानांतर क्रम में। निम्नलिखित हार्मोनों में से किस में आयोडीन है? निम्नलिखित हार्मोनों में से किस में आयोडीन है? तो थायरॉक्सिन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए थायरॉक्सिन, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि निम्नलिखित में से कौन से तत्व सभी प्रोटीनों में विद्यमान होते हैं? सभी प्रोटीनों में विद्यमान होते हैं, मौजूद होते हैं। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि कार्बन भी होता है, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन, सभी के सभी। यहाँ पे राइट आंसर होगा ऑप्शन डी। प्रोटीन एक कार्बनिक यौगिक है जिसमें कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होते हैं। प्रोटीन में अमीनो अम्ल पेप्टाइड बंध द्वारा श्रृंखलाबद्ध होते हैं, तो ये भी आपको याद रखना है। चलिए अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है, नेक्स्ट वन ये है, निम्नलिखित प्रति सूक्ष्म जैविक औषधियों में से कौन सी यक्ष्मा और कुष्ठ दोनों के चिकित्सा के लिए प्रयुक्त होता है? यानी यक्ष्मा के लिए भी और कुष्ठ रोग के लिए भी। तो बताइए कौन सी औषधि है? तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा, रिफैम्पिसिन। ठीक है, डी। यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि कुष्ठ रोग माइक्रोबैक्टीरियम लेप्री से होता है, जबकि टीबी माइक्रोबैक्टीरियम यानी कि यक्ष्मा जिसको कहते हैं, टीबी माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस से होता है। यानी हम यहाँ पे कह सकते हैं कि माइक्रोबैक्टीरियम प्रजाति के लिए जो प्रभावकारी दवा होती है रिफैम्पिसिन होता है। तो ये आपको ध्यान रखना है, दोनों में माइक्रोबैक्टीरियम जो होते हैं इनके लिए रिफैम्पिसिन का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न है कि एबी रक्त वाले व्यक्ति को कभी कभी सार्विक रक्त अदाता यानी कि यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है, तो बताइए क्यों कहा जाता है? एबी रक्त वाले जो ब्लड ग्रुप होता है वो किसी भी रक्त समूह से ब्लड ले सकता है, इसलिए इनको यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है, जबकि ब्लड ग्रुप ओ को हम लोग डोनर के रूप में जानते हैं। ठीक है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं क्यों कहा जाता है, क्योंकि इनमें कोई भी प्रतिपिंड जिसको एंटीबॉडी के नाम से जानते हैं नहीं होता है, अनुपस्थित होता है, अभाव होता है, ये कह सकते हैं ऑप्शंस बी। ठीक इसी के विपरीत जो हमारा डोनर वाला होता है यानी कि ब्लड ग्रुप ओ, इसमें कोई भी एंटीजन उपस्थित नहीं होता है, जिस वजह से हम कह सकते हैं कि इनको यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है। ये किसी भी ब्लड ग्रुप को दे सकता है, ब्लड दे सकता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले इस छोटे से पॉइंट्स के बारे में आपको बता दूं, जिन लोगों को मैथ्स अच्छे तरीके से सीखना है चैप्टर वाइज बिल्कुल बारीकी से, जिनका मैथ्स वीक है और आपको लगता है कि मेंस आपका मैथ्स की वजह से नहीं हो पा रहा है, तो हमारे एप्लीकेशंस पे ये कोर्सेज चल रहा है फ्रेंड्स, जो कि काफ़ी अच्छे तरीके से आपको डिटेल में हर चैप्टर को समझाया जा रहा है बिल्कुल बारीकी से। अगर आपकी मैथ्स वीक है तो आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। पूरे एक साल की वैलिडिटी आपको मिलेगी, रिकॉर्डेड वीडियो आपको सभी चीज़ें वहाँ पे मिलेगी, बिल्कुल अच्छे तरीके से समझा करके सारे चैप्टर को कंप्लीट कराया जा रहा है। मात्र 199 के साथ हमारे इस बैच में आप जुड़ सकते हैं। पूरे मैथ्स को आपको वहाँ पे कवर कराया जाएगा, सारे चैप्टर को जो एग्जाम्स के सिलेबस में, ठीक है। और साथ ही साथ एक और हमारा मंथली बैचेज चलता है जो कि बिहार एसआई प्री के टारगेट बैच करके, इसमें आपको बहुत सारी चीज़ें मिलती है। जैसे भी जुलाई मंथ में ये बैच हमारा स्टार्ट हुआ है, जुलाई मंथ का ऑनलाइन सेट मिलता है हर 2 दिन पे, साथ ही साथ आपको हैंड राइटिंग नोट्स दिए जाते हैं, करंट अफेयर्स का पीडीएफ आपको प्रोवाइड करा जाता है डेली बेसिस पे 20 क्वेश्चंस के साथ। और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें मिलती है, जैसे ऑनलाइन टेस्ट की रैंक लिस्ट आपको जारी किया जाता है, साथ ही साथ इसका ऑनलाइन टेस्ट का वीडियो सॉल्यूशन भी आपको अलग से दिया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको मिलती है 149 के साथ मंथली बेसिस पे।
ठीक है, तो अगर आप इस बैच में जुड़ना चाहते हैं, अपने जो भी मनपसंद बैच में जुड़ना चाहते हैं, इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया, आप वहां से जाकर के हमारे एप्लीकेशन में ज्वाइन हो सकते हैं। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी अंतःस्रावी ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? तो यहाँ पे राइट आंसर होगा परावटु। ठीक है, परावटु। यहाँ पे पढ़िए, परावटु जिसको हम लोग पैराथायरॉयड ग्रंथि के नाम से भी जानते हैं, स्वतंत्र रूप से कार्य करती है। यह ग्रंथि पैराथॉर्मोन स्रावित करती है जो कि शरीर में कैल्शियम और फास्फोरस को नियंत्रित करता है। ये इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट है कि हमारे शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान वसा निम्नलिखित के विरुद्ध अवरोधक का काम करता है। बताइए, हमारे शरीर में त्वचा तल के नीचे विद्यमान वसा निम्नलिखित के विरुद्ध अवरोधक का कार्य करता है। किसके? तो शरीर की ऊष्मा का क्षय होने से बचाता है, यानी कि रोकता है। ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन, फोटोग्राफी में स्थायीकर के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन कौन सा है? फोटोग्राफी में स्थायीकर के रूप में प्रयुक्त होने वाला रसायन कौन सा है? Sodium thiosulphate. Option B correct होगा, सोडियम थायोसल्फेट। ठीक है, चलिए आखिरी क्वेश्चन देख लीजिए क्या कह रहे हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मिश्रित उर्वरक है? मिश्रित उर्वरक है, तो यहाँ पे कह सकते हैं कि NPK मिश्रित उर्वरक के रूप में जानते हैं। यहाँ पे डी बिल्कुल सही आंसर होगा। उर्वरक वे रासायनिक यौगिक होते हैं जो पौधों को उनके अच्छे उत्पादन के लिए आवश्यक पोषक तत्व प्रदान करते हैं। NPK मिश्रण में अगर हम बात करें, एक मिश्रित उर्वरक है जिसमें N का अर्थ नाइट्रोजन, K का अर्थ पोटेशियम और P का अर्थ फास्फोरस होता है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोगों ने 25 MCQ को कवर किया। I hope कि आप लोगों को आज का ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो पसंद आया तो पता है क्या करना है, लाइक करना, शेयर करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे सेट करके रखिए ताकि सभी नोटिफिकेशन आपको ऑन टाइम मिलती रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.